fiverr पे अगर आपको पैसा कमाना है तो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि आप low competition वाले keywords के ऊपर टारगेट करें। ऑफकोर्स उसके अलावा काफी सारी और चीजें इंपॉर्टेंट होती है जो मैंने fiverr के सीरीज में कवर करी है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पर इन सभी चीजों से भी ज्यादा जरूरी एक चीज होती है, मैं बताता हूं क्या वो होता है। एक नई कैटेगरी जो आपको यहाँ पे fiverr के होम पेज पे न्यू के बैच के साथ में मिल जाती है। और यहाँ इस वाले वीडियो में मैं बात करना चाहूंगा एआई सर्विसेज के अंदर फैक्ट चेकिंग नाम की एक नई कैटेगरी के बारे में। Let's click on it. Clearly नजर आ रहा है 343 सर्विसेज अवेलेबल। यहाँ पे मैंने बेस्ट सेलिंग चेक करा हुआ है, तो let me just go to recommended. 343 है और 343 बहुत ही ज्यादा कम कंपटीशन होता है। देखो लोगो डिजाइन में इतने सर्विसेज अवेलेबल है, वेबसाइट डिजाइन में ऑलमोस्ट 29,000, एसईओ में ऑलमोस्ट 55,300 और इस नई कैटेगरी में सिर्फ 343। फैक्ट चेकिंग का मतलब क्लियरली है get help with checking and validating facts on website articles and other text. देखो होता क्या है, काफी सारे आर्टिकल्स होते हैं, काफी सारा कंटेंट होता है जहां पे कुछ फैक्ट्स मेंशन्ड होते हैं। अब उसको बिना चेक करे अगर किसी ने पब्लिश कर दिया तो उन लोगों के लिए काफी प्रॉब्लम हो जाती है। तो वो जो पर्टिकुलर काम है फैक्ट चेकिंग का वो करेंगे आप। और जब हम फैक्ट चेकिंग की बात करते हैं तो as a beginner you can do it very very easily. आपको किसी भी स्पेशल स्किल की जरूरत नहीं होती। अगर आपको नॉर्मल गूगल रिसर्च आता है तो आपका काम इजीली हो जाएगा। मैं बताऊंगा इस वीडियो में कैसे। और क्योंकि नई कैटेगरी है ऑफकोर्स आपके लिए बिजनेस मिलना थोड़ा ईजी हो जाता है। मैं यहाँ पे बिल्कुल भी आपको गारंटी नहीं दे रहा हूं कि आप ये बनाओगे आपका काम हो जाएगा, पर एट the same time अगर आपके पास में गिग्स अवेलेबल हैं जो आप नए क्रिएट करेंगे तो उनमें से एक फैक्ट चेकिंग के ऊपर डेफिनेटली करना बनता है। अब मैं आपको ये बताता हूँ ये काम कैसे करता है। उसके पहले फटाफट से लाइक बटन में क्लिक करके देख लो वो काम कर रहा है कि नहीं, और सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को if in case you haven't. मेरे लिए बहुत मायने रखेगा वो। आपका एडवांस पे शुक्रिया। तो मैंने ना यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट बनाया हुआ है जिसमें अदानी एंटरप्राइजेस के लेटेस्ट न्यूज के बारे में कुछ मेंशन्ड एक paragraph, credits to Business Today for this particular text. तो अब जब मैं यहाँ पे देखता हूं तो मुझे यहाँ पे कुछ ऐसे फैक्ट्स नजर आते हैं जो मैं चाहूंगा कि मैं उसको चेक कर लूं। जैसे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे मेंशन्ड है 8% जंप के बारे में, तो मैं इसको कर लूंगा बोल्ड कि मुझे इसको चेक करना है। उसी के अलावा मान लो मैं थोड़ा सा और यहाँ पे ऐसे चेक करता हूँ, मुझे लग रहा है कि ठीक है this is also very important, तो मैंने यहाँ पे इस चीज को भी कर लिया बोल्ड क्योंकि मैं इसको भी चेक करना चाहूंगा। और उसके अलावा मान लो कि और भी कुछ चीजें हैं जो मैं उसको बोल्ड कर लूंगा, जो भी चीजें मैं चेक करना चाहूंगा एक प्रोफेशनल असाइनमेंट को बिफोर डिलीवरी। तो फिलहाल के लिए दो चीजें। देखो सबसे अच्छी अप्रोच ये रहेगी कि अगर आप पहले से ही पूरे आर्टिकल में जो जो भी फैक्ट आपको चेक करना है या तो आप उसको बोल्ड कर लीजिए या क्लाइंट ने बोल्ड करके दिया हुआ है तो आप उसको एक बार चेक कर लीजिए। वो करने के बाद में we will check one by one. पहला है ये कॉपी, गूगल में जाके पेस्ट करेंगे और एंटर मारेंगे। अब मेरे पास में यहाँ पे काफी सारे रेफरेंसेस हैं जहां पे 8% इंक्रीज के बारे में मेंशन्ड है। जैसे देखो यहाँ पे मेंशन्ड है, आई ओपन this. देखो यहाँ पे मेंशन्ड है, आई ओपन दिस. तो मेरे पास में यहाँ पे दो रिसोर्सेज है जहां पे मेंशन्ड है उस पर्टिकुलर फैक्ट के बारे में, तो इसका मतलब वो फैक्ट सही है। तो मैं इस लिंक को कॉपी करता हूँ, आई गो हियर. इस पर्टिकुलर चीज के लिए मैं यहाँ पे कमेंट ऐड करूंगा, I will write fact correct. एक लिंक को भी मैं कॉपी करूंगा and I paste it here and I will comment. ये जो पर्टिकुलर चीज है इसके अगेंस्ट यहाँ पे ये चीजें मेंशन्ड है। अगर आप चाहें तो आप इसको दूसरे कलर में हाईलाइट कर सकते हैं। You can just change the colour to anything you would like.
Maybe I just go with green. ऐसे ही दूसरे फैक्ट के बारे में वापस से यहाँ पे आऊंगा, कमेंट में जाऊंगा और रेफरेंस यहाँ पे मेंशन करेंगे, आई कमेंट, और वापस से इसके कलर को मैं यहाँ पे हाईलाइट करके कर दूंगा ग्रीन एंड your done. जब ये चीज हो जाएगी, इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को सेव करो, डाउनलोड करो और क्लाइंट को डिलीवर करते टाइम पे भेज दो। This particular thing is as simple as that. मैं दोबारा बताना चाहूंगा, this is only for beginners. जो लोग चाहते हैं उनको fiverr पे gigs मिले, एडवांटेज ले नई कैटेगरीज का। Of course fact checking is much more beyond this one, पर अगर आप एज अ बिगिनर इस चीज को ऑफर करते हैं, आपके लिए ये करना डेफिनेटली पॉसिबल है। तो इस छोटू से fiverr वाले वीडियो में यही चीज शेयर करना चाहता था। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा है तो कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लेना, ये वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो देख लेना, क्योंकि डेफिनेटली काफी इंफॉर्मेटिव है, काफी अमेजिंग है, आपके लिए काफी यूजफुल डेफिनेटली होने वाला। बाकी इस वाले वीडियो में सिर्फ इतना ही शेयर करना चाहता था। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep hustling.